माल पाओ, एंकाउंटर करो यूपी एश्टी अपकी जो ये कारिवाही है क्या आपको लगता है कि ये जाती देखकर किया गया है जो ठोक डालो की नीथी चल लएए उसके एक शिकार मंगेश्या दो दरजनों लोगों ने मुझे खुद बताया है फुल से हाफ इंकाउंटर कराने के उन्होंने पैसे दिये हैं कितना रुपए लगता है फुल इंकाउंटर में फुल इंकाउंटर से हाफ इंकाउंटर बतलने में तीन लाख, चार लाख, पांच लाख प्रकार की चीजें हो रही है तो लोग सवाल करेंगे कोट कहा है कानून कहा है मंगेश यादो इंकाउंटर थेरी को लेकर हर कोई सवाल खड़ा कर रहा है और यूपी एश्टी अप कहीं न कहीं इस पूरे मामले पर कसूरवार जिम्मेदार यादो सेना ने असपष्ट में कहा अखलेश यादो ने उधर ट्वीट किया अब इस पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए अभी हमारे साथ पूर्बाइपियस अम्ताप ठाकूर सर है जुडेंगे बातचीत करने का प्रयास करेंगे सर मंगेश यादो के मामले को कैसे देखते हैं आप जहां एक तर प्रदेश राजधानी बन गया है इंकाउंटर का क्या कुछ कहेंगे सर आप देखिए मैं यह कहना चाहूंगा वर्ष 2017 में जब श्री आधित्यनात प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तो इन्होंने एक नई थियोरी लाई जिसका नाम इन्होंने ठोक डालो रखा कुल मिला कि उन्होंने पुलीस को उत्तर प्रदेश पुलीस को इस बात के लिए प्रोशाहित किया इस बात के लिए बाद्धि किया कि वे जो लगभग लुप्त प्राए हो गया था इनकाउंटर थियोरी यानि स्टॉट सर्किट ऑफ जस्टिस यानि कि जस्टिस के नाम पे यानि पुलीस द्वारा किसी को पकड़ के किया जाना यह सब बातें जो लगभग समाप्त हो गई थी वह श्री आदितिनाथ जी ने अपने मन मरजी से अपने राजनेतिक लाभ से इसका पुनर जीवन कर दिया बहुत बड़ी बात कह रहे हैं कि योगी आदितनाथ ठोक डालो की नीती पर काम कर रहे हैं आप असपश्च सब्दों में ये कहना चाह रहे हैं उन्होंने कहा कि ठोक डालो हम अपरादी के लिए कह रहे हैं जो करेगा वो भुक देगा उन्होंने असपश्च सब्दों में क्लियर कहा और उनका ये भी कहना है कि यदि अपरादी है अपरा जोधी थे और निशित रूप से उन्होंने उनको ठीकाने लगवा भी दिया मुन्ना बजरंगी की बागपत जेल करा दी गई मुखतार की वह चीखते रहे हो गया अतीक एहमद उनके भाई की पुलीस कस्टडी में इनकी कस्टडी में हो गई जीवा कोर्ट के अंदर हो गई अर्थात उनका यह थियोरी जो है कि मतलब मैं समस्त अपरादी हूं नहीं वह पार्शियल एक आंख मूंद के अपने विपक्षियों अपने विरोधियों जिनसे उनको कही न कही न वेक्तिकत अस्तर पे राजनितिक अस्तर पे नाराजगी है उसके लिए उन्होंने चक्णा गया तो उनसे उसको पूछा गया फूल एंकोउंटर चाहते हो कि हाफ एंकोउंटर अबःख एंकोंटर जैसे फूल-प्राई-अंडव्य हाफ-फ्राई-व्यटा की तरह पुलिस ने बना दिया तो यानि आप यह कह रहे हैं कि मंगे स्यादों का फुल इंकाउंटर हुआ उसको उपर पहुचा दिये गए तो इसमें पुलीसिया कारवाई की गई और इसमें कहीं ने कहीं प्रदेश के मुख्या का हाथ मैं स्पष्ट और पुनाह कह रहा हूं कि जो ठोग डालों की नीती है वह पूरी तरह से श्री आधितिनाथ जिम्मेदार हैं लेकिन यह भी सही है कि जैसा आपने बताया है वो खुद कह रहा है कि मैं तो नौकरी करने नहीं आया हूं उनके दोनों हाथों में लड़ू इसी ल मैं थोड़ी का तब गुनाह को मैंने तो न्याय के लिए का लग हो जाएंगे यह जो अफसर इस समय उनके उत्साह में अपना लालत सिद्ध कर रहे हैं उनको खुश कर रहे हैं पैसा कमा रहे हैं गुनाह कर रहे हैं अंत में फसे फसाएंगे यही क्योंकि आदितनाज जी आपको लगता है कि पूरे मामले पर बात किया जाती देखकर उत्तर प्रदेस में इंकाउंटर हो रहा है जाती देखकर अब उत्तर प्रदेस में गोली चलाई जा रही है और जाती देखकर पुलिस जो है चुन-चुन कर बदला ले रही क्या आपको यह लगता है कि क्या वाक यूपी एश्टेप की जो ये कारिवाही है क्या आपको लगता है कि ये जाती देखकर किया गया है योग्यादी तनात ठाकुरों को बढ़ावा दे रहे हैं मैं इस पर दो बाते कहूंगा पहली बात की मंगेश यादो दारन को मैं कोई अलग नहीं मान रहा हूं एक जो गुनाह लोग हैं नमबर दो बात मैं उसको जाती नहीं कहूंगा मैं उसको एक व्रिहतर मैं दो कारणों से Console मान रहा हूं एक राजनेती कारण दूसरा और ध कारण ओपर से आधितिनाजी के घे स्थर से राजनेती कारण से encounter के हो रहे हैं ने सब देख रहे हैं श्री आदितिनाजी के राज में दर्जनों तो मतलब चुनिंदा अपराधी माफिया लगभग हर जिले में हैं जो पूरे शान से घूम रहे हैं और इस दौरान भयावह रूप से पुश्पित पल्लवित हुए हैं तो जो दोहरापन है वह दोहरापन मैं समझूंगा कि किसी भी व्यक्ति को इतना ज जिए अंग हैं तो बुनिए दी बात तो है राजनीती जो राजनिति रूप से सूट करता है यह सभी जानते हैं कि संधितने किस पार्टि का जो बड़ी पार्टि किस कोन वोट बैंक है तो राजनीती तो एक मेरेमीया rageton नहीं है इस आधार पे पुलिस सिधे सिधे कर रहे हैं चाहे स्टीएफ चाहे जिला पुलिस वह आर्थिक कारणों से कह रही है कर रही है उसमें कोई जाति धर्म नहीं है माल पाओ एंकाउंटर करो या न करो इंकाउंटर में किस ने माल दिया था प्रदेश के मुखिया ने माल दिया था या कोई अपोजिट पार्टी यह कभी नहीं कहा कि अदितना जी क्यों माल देंगे उनके तो आदेशी समय कानून है तो मैंने इसी मुर्फता पुर्ण बात में कही कि अधितना जी माल दे रहे हैं माल पॉलिटकल राइवल्स दे रहे हैं माल वह जैसे माली कि मुझे स्यादों कोई बहुत बड़ा मंत्री तो था नहीं कोई क्यात अप्रादी ता नहीं कि उसके ऊपर 5600 मुकतमा चला था उसको लोग खोज रहे थे दस बीस मुल्क की पुलिस खोज रहे थी ऐसा कोई तो माफिया सरगना तो था नहीं उसको उसके लिए लोग सुपारी क्यों देंगे उसके लिए माल क्यों कोई डिला करेगा मेरी और आपकी बात का बुनियादी अंतर यह है कि आपका पूरा लोग इस तरीके से हैं मैं पिर वहीं आऊंगा मैं सिर्फ और सिर्फ दो कारण जानता हूं जिसें काउंटर हो रहे हैं पहला पॉलिटिकल कार और यह मैं मंगेश यादो के मामले में ही नहीं कह रहा हूं मैं सभी एंकाउंटर में और खुले ढ़ंग से आरूप लगा रहा कि पॉลिटिकल कोई भी एक एक एनْकाउंटर एसा नहीं है जो पॉलिटिकल नुक्सान दे हो भाजपा को या श्री आधित्यनात को हरे का ही यूण को पॉलिटिकल करता है नंबर एक बात नंबर टू बात की तमाम ऐसे चुकि जेल मेंinea अपने अनुभसे मैं जानता हूं दरजनों लोगों ने मुझे खुद बताया है कि फुल से हाफ एंकाउंटर कराने के उन्होंने पैसे दिये कितना रुपए लगता है फुल इंकाउंटर में मुझे जो बताया गया था जेल में कि उस समय दोहजार 21 में फुल एंकाउंटर सहाब इंकाउंटर बदलने में 3 लाख 4 लाख 5 लाख रुपे पुलिस ले रही थी आप कहा रहे हैं कि 5 लाख रुपे तो ये अमिताब ठाकूर जी हैं पूर बाईपियस हैं और बता रहे हैं कि आठ लाख रुपे पांच से आठ लाख रुपे या तीन से आठ लाख रुपे के भीश में पैसा दिया जाता है और इतने रुपे देने के बाद फुल इंकाउंटर हो जाएगा खेल खतम हो जाएगा ठोक दिया जाएगा आप कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में ठोक ठोक देने वाली राजनीती चल रही है कि ठोक देंगे उड़ा देंगे छोड़ेंगे नहीं बकसेंगे नहीं यदि इस प्रकार की चीजें हो रही है तो लोग सवाल करेंगे कोट कहा है कानून कहा है इस तरीके से चीजें हो रही तो मैं जानता हूं अभी दो दिन पहले मैंने देखा सीजेम प्रियाग राज ने वहां के एसोजी टीम और अन्य लोगों पर फाइयार फरजी मुढभेर में आदिश किया कुछ दिन पहले मैंने देखा एक एस पी थे उन पर और आया किसी और जिले में एस पी और अन्य मैं एक encounter हुआ था ऊसमें हमारी वाइफ कोट में कहा कॉट है उसमें आयलान करा में अक्या चल रही है हाफ इंकाउंटर फुल इंकाउंटर चल रहा है और इसमें पूरी तरीके से सरेक्षण प्रदेश के मुख्या माने मुख्यमंतरी योगी आधितिनाद दे रहा है यह तो हो खुद कह रहा हैं तो उनकी बात दूरा आ क्योंकि दर्जनों स्री आधितिना ठोक्डालो शब्द मैंने नहीं किया उन्हों ने हर जगा जो करेगा वह भुकतेगा प्रक्रिया है उन्हों और ये मामली गलटी नहीं है, ये वह ध्यावह कलती है भयानक गलती है आप पुलिस सेवा में भी रहे और वैसे भी तमाम अपने जो है आज़ाद अदिकार सेना के तेहरा को नया दिलाने का काम कर रहे तो आपको क्या लगता है कि इस गमभीर गुना आप क्या रहे कि मानिए Supreme Court में इस योद को सुनवाई चल रही है इसनो आइचाल रही